बस करो यार, अगर आपको इसी तरीके से खेल खेलना है तो हम एक काम करते हैं कि नेक्स्ट टाइम पे हम लोग भी मेंटली प्रिपेयर होकर आएंगे कि हाँ अगर कोई बड़ा कंटेस्टेंट है तो उसके लिए इस तरीके से डिसीजन, इस तरीके से फैसला लिया जाएगा। Pooja Bhatt के हाथ में मोबाइल, ये बात एल्विश से लेकर मनीषा से लेकर आशिका भाटिया से लेकर तमाम लोगों ने बात बोली है, राइट। एल्विश ने तो ये तक बोल दी है कि भाई ये क्या है, ड्यूटी कर रहे हो आप वॉशरूम में तो भाई आपका मोबाइल है। अभिषेक ने भी ये बात बोली थी कि स्क्रिप्ट क्या आई है ये बता दो। और अब आप लोगों को बता दूं दोस्तों, तो यहां पे एग्जैक्ट जो चीज बताई जा रही है वो ये है कि Pooja Bhatt के पास मोबाइल है। जी हां, मैं आपको विद प्रूफ बताऊंगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana. चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरा दूसरा नया चैनल है Rahul Bhoj comedy, comment section में लिंक पेस्ट कर दिया है यारो, जाओ जाके वहां पे ढेर सारा प्यार बरसाओ और इस फोटो को देखो। ये बेबी का है, ये पूजा जी हैं, ये सुबह सुबह किसी बात का डिस्कशन कर रहे हैं, वो सब छोड़ दीजिए। ये देखिए, व्हाट इज दिस, ये क्या रखा है, ये क्या रखा है मुझे बताओ। और ये एडिटेड तो बिल्कुल भी नहीं है, प्रॉपर इमेज, प्रॉपर ये सारी चीजें। दोस्तों ये और कुछ नहीं है बल्कि है फोन। जी हां दोस्तों, ये फोटो सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है और ये फोटो लेकर लोग यही कह रहे हैं कि भाई बिग बॉस एक बात बता दो, अगर आपको इसी तरीके से चीजें रखनी है तो हमको क्लियर तौर पे बता दो, हम नेक्स्ट टाइम से बिग बॉस को मेंटली प्रिपेयर होकर देखेंगे कि हाँ आप किस कंटेस्टेंट को जिताने वाले हैं या किस कंटेस्टेंट के लिए कितना ज्यादा फेवरेटिज्म है। अब इस पे आता है दूसरा पहलू। आपको पता है कि मेरे गुप्तचर हैं, मेरे गुप्तचर आपको तरह तरह की, की बातें बताते हैं, कौन आउट हुआ कौन नहीं हुआ, किसको क्या डांट पिटी, किसको क्या डांट नहीं पिटी, ये सारी बातें मैंने आपको बताई है। अब मैंने उन्हीं गुप्तचर से कांटेक्ट किया, इस वक्त हालांकि वो टाउन में नहीं है, और उनसे कांटेक्ट करके मुझे ये बात पता चली है कि बिग बॉस के घर के अंदर फोन का इस तरीके से आना ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। चाहे बिग बॉस खुद खेलने आ जाए उनको फोन नहीं मिलेगा, किसी का फोन नहीं मिलेगा, किसी का अपना फोन नहीं मिलेगा, ये बात तो तय है। लेकिन यहां पे एक दूसरी प्रोबेबिलिटी भी आती है और वो प्रोबेबिलिटी ये है कि अगर आप शो में कोई टास्क कर रहे हैं तो उसके लिए आपको भेजा जाता है डमी फोन। जी हां दोस्तों, डमी फोन भेजा जाता है आपको उसके लिए, और डमी फोन से आपको इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं, क्योंकि बार-बार इंस्ट्रक्शंस पढ़ना या समझाना, उसके लिए संचालक को फोन का इस्तेमाल कर सकते हैं वो, तो इस वजह से उन्हें जो है फोन को रखने की इजाजत होती है, बट वो बिग बॉस की तरफ से ही डमी फोन होता है। जी हां, ये बात है, फैक्ट है दोस्तों। बाकी इस पर जो भी बात है, ये Pooja Bhatt की ये जो बात है, तो मैंने बोला है उनसे कि अंदर आप पता कीजिए कि क्या वाकई में ऐसा हुआ और ये किस इंसिडेंट पे हुआ है वो बताइए। आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको सारी बात बताऊंगा, अंदरूनी सारी बात बताऊंगा कि आखिरकार ये क्या माजरा है। कीप ऑन वॉचिंग Telly Khazana, राज़ पर से पर्दाफाश होगा। बाय।